आज का वीडियो फिर से प्रवाल भित्तियों पर ही है। इसमें हम प्रवाल भित्तियों के बारे में चार बातों का अध्ययन करेंगे। इनमें से सबसे पहला है प्रवाल भित्तियों का प्रकार पढ़ेंगे। भारत में कहाँ कहाँ पर प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती हैं उनके बारे में हम अध्ययन करेंगे। साथ में प्रवाल भित्तियों पर किस तरह का संकट मंडरा रहा है, किस तरह से उनका विनाश हो रहा है या उनके समाप्त होने का खतरा कैसे मंडरा रहा है, उन पर अध्ययन करेंगे। साथ में प्रवाल विरंजन पर अध्ययन करेंगे। प्रवाल विरंजन को समझना जरूरी है क्योंकि यहाँ से मुख्य परीक्षा में भी हमेशा सवाल पूछे जाते हैं और प्रीलिम में भी। तो आइए हम बारी बारी इन चारों को समझने का प्रयास करते हैं। प्रवाल भित्तियों के प्रकार तीन प्रकार की होती हैं मुख्य रूप से। तटीय प्रवालभित्ति होती है, है ना, क्या होता है कैसे होता है बताते हैं। तटीय प्रवालभित्ति, इसे इंग्लिश में फ्रिंजिंग रीफ कहते हैं। अवरोधक प्रवालभित्ति, इसे हम इंग्लिश में बैरियर रीफ कहते हैं। और तीसरी तीसरी है वलयाकार प्रवालभित्ति अर्थात एटॉल। तो सबसे पहले हम देखते हैं तटीय प्रवालभित्ति क्या होती है। हम तटीय और अवरोधक में अंतर कैसे करते हैं। जब प्रवाल भित्तियों का विकास बिल्कुल महाद्वीप, किसी महाद्वीप या तट, सॉरी, जब प्रवाल भित्तियों का विकास किसी महाद्वीप या द्वीप के तट के सहारे होता है तो उसे हम तटीय प्रवालभित्ति कहते हैं। आप चित्र को देखकर आसानी से समझ सकते हैं कि इस प्रवालभित्ति का विकास किसी महाद्वीप या द्वीप के तट के सहारे हुआ है, यानी तटीय प्रवालभित्ति का विकास बिल्कुल तट से लग कर होता है। ये तट से बिल्कुल लगी हुई होती हैं। ऐसी प्रवाल भित्तियां तट से दूरी पर नहीं होती बल्कि एकदम एकदम सटी हुई होती हैं, है ना। तो जब प्रवाल भित्तियों का विकास महाद्वीपीय या किसी द्वीप के तट के सहारे होता है तो उसे हम तटीय प्रवालभित्ति कहते हैं। आमतौर पर तो ये बिल्कुल तट से जुड़ी हुई होती हैं, लेकिन कभी-कभी प्रवालभित्ति और तट के बीच गैप आ जाता है, है ना। जब कभी प्रवालभित्ति और तट के बीच थोड़ा बहुत गैप आ जाता है या थोड़ा बहुत अंतराल आ जाता है, है ना, तो बीच में क्या हो जाता है, बीच में छोटी लेगून का निर्माण हो जाता है, ये बीच में पानी भर जाता है, है ना। तो आमतौर पर तो ये तट से सटी हुई होती हैं, लेकिन जब प्रवाल भित्तियों और स्थल खंड के मध्य गैप आ जाता है थोड़ा, तो मध्य के भाग में छोटी लेगुल का निर्माण हो जाता है। इस छोटी लेगुल को हम एक विशेष नाम देते हैं, इन्हें, इस छोटी लेगुल को हम बोट चैनल कहते हैं, बोट, क्योंकि इसमें नावें चलाई जा सकती हैं, है ना, बोट चैनल। अब हम देखते हैं अवरोधक प्रवालभित्ति। अवरोधक प्रवाल भित्तियों का विकास छिछले सागर में तट से कुछ दूरी पर होता है। क्लियर? इनका विकास छिछले, ये स्थल भाग है और ये समुद्र है, है ना। तो अवरोधक प्रवाल भित्तियों का विकास स्थल खंड से कुछ दूरी पर छिछले सागर में होता है, लेकिन इनका विकास बिल्कुल तट के समानांतर होता है। जैसे आप इस चित्र को ध्यान से देखेंगे तो आपको अवरोधक प्रवाल भित्ति को हमने दो रूपों में दिखाया है। एक तो समुद्र में गहराई के रूप में दिखाया है कि ये समुद्र की तली से कैसे ऊपर उठी हुई हैं, और बीच में देखिए लगूल है, ऊपर छोटी लगूल हो गई थी लेकिन यहाँ पे काफ़ी बड़ी लगूल पाई जाती है, है ना, क्योंकि ये तट से थोड़ी दूरी पर विकसित हुई हैं, तो इसलिए स्थलखंड और अवरोधक प्रवाल भित्ति के मध्य जो समुद्री भाग है वो लगूल सदृश हो जाता है ना, उसको हम लगून कहते हैं। यहाँ पर उसी को हमने मैप में दिखाया है। दुनिया की सबसे बड़ी अवरोधक प्रवाल भित्ति ऑस्ट्रेलिया में क्वींसलैंड राज्य के उत्तर पूर्व में पाई जाती है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर यहाँ पर क्वींसलैंड राज्य है। क्वींसलैंड राज्य उसके दक्षिण में विक्टोरिया राज्य है। तो क्वींसलैंड राज्य के, सॉरी, दक्षिण में न्यू साउथ वेल्स राज्य है। क्वींसलैंड राज्य के ठीक उत्तर पूर्व में तट से कुछ दूरी पर एक देखिए प्रवाल भित्तियों की श्रृंखला दिखाई गई है। ये लगभग 2000 किलोमीटर लंबी है, 1200 मील लंबी है, अर्थात 1200 मील लगभग 2000 किलोमीटर के लगभग होता है। तो 2000 किलोमीटर लंबाई में ये विस्तृत हो गई है। तो पहले हम यहाँ समझ लेते हैं। अवरोधक प्रवाल भित्तियों का विकास छिछले सागर में तट से कुछ दूरी पर, लेकिन तट के बिल्कुल समानांतर होता है, अर्थात ये तट के साथ साथ फैली हुई होती हैं। जहाँ तट के बिल्कुल साथ साथ, ऐसा नहीं कि ऐसे ऐसे नहीं फैली रहेंगी, कभी नहीं, हमेशा ये तट के समानांतर फैली हुई होती हैं। क्लियर? चूंकि इनका विकास तट के से कुछ दूरी पर होता है, है ना, इनका विकास तट से कुछ दूरी पर होता है, इसलिए बीच वाले भाग में छिछली लेगून का निर्माण हो जाता है। ये जो बीच वाला भाग है इसमें छिछली लेगून, बीच वाले भाग में छिछली लेगून का निर्माण हो जाता है। जो अवरोधक प्रवाल भित्ति होती है वो अविच्छिन्न या निरंतर रूप में नहीं पाई जाती है। अविच्छिन्न मतलब समझते हैं, इसका मतलब होता है बिना काट छांट के एकदम लगातार निरंतर। तो अवरोधक प्रवाल भित्तियां बिल्कुल अविच्छिन्न रूप में या निरंतर रूप में नहीं पाई जाती हैं, बल्कि इनमें कई स्थानों पर अंतराल पाए जाते हैं, कई स्थानों पर इनमें गैप पाए जाते हैं, यानी कई स्थानों पर ये बीच में टूटी हुई होती हैं। आप देख पा रहे होंगे बीच में आपको गैप दिखाई दे रहा है, मैंने डॉट डॉट करके इसीलिए बनाया है। तो ये अवरोधक प्रवाल भित्तियां अविच्छिन्न या निरंतर रूप में नहीं फैली होती हैं, बल्कि इनमें बीच बीच में अंतराल पाए जाते हैं, जिनसे होकर जो लैगून का पानी होता है, जिनसे होकर बीच के छिछली लैगून का संबंध खुले समुद्र से बना रहता है। अवरोधक प्रवाल भित्ति और तट के बीच में ये क्या है, ये पूरा छिछली लैगून है, ये पूरी छिछली लैगून है, मतलब इसमें गहराई काफी कम होती है। यहाँ पे आप अगर अवरोधक प्रवाल भित्ति, इसे हम great barrier reef नाम देते हैं, तो great barrier reef और तट, ऑस्ट्रेलिया के तट के बीच का जो जल है ना, ये छिछला लेगून होता है। अगर आप इसमें स्टीमर से या किसी बोट से पानी में सवारी करेंगे तो आपको बिल्कुल यहाँ पे समुद्र की तली दिखाई देगी, है ना, यहाँ पे समुद्र की बिल्कुल आपको तली दिखाई देगी और रंग बिरंगी मछलियां यहाँ पे चलती हुई दिखाई देती हैं। मतलब ऑस्ट्रेलियाई जो अर्थव्यवस्था है, अर्थ ऑस्ट्रेलियाई अर्थव्यवस्था में great barrier reef आधारित पर्यटन का बहुत ज़्यादा महत्व है। ऑस्ट्रेलिया अपने कुल सकल घरेलू आय का आधा भाग great barrier reef आधारित पर्यटन विकास से प्राप्त करता है।
यहाँ इतनी खूबसूरती है प्रकृति में कि दुनिया भर से लोग सबसे ज़्यादा संभवतः ऑस्ट्रेलिया घूमने जाते होंगे। अगर किसी काम से नहीं जाएं, आनंद लेने जाएं प्रकृति का, तो विदेशों में सैर सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया का होता है, क्योंकि यहाँ पर रीफ और तट के बीच का जो जल है ये पूरी तरह से खूबसूरती से भरा हुआ है, है ना। तो मैं क्या बता रहा था, तो बीच में तो छिछला लेगून है, है ना। तो मैंने बताया कि जो अवरोधक प्रवाल भित्ति होती है बीच बीच में ये लगातार निरंतर नहीं पाई जाती, बीच बीच में गैप होते हैं। तो इस गैप के माध्यम से इस छिछली लेगून के जल का संबंध खुले सागर से बना रहता है। बीच में तो छिछला लेगून है, लेकिन प्रवाल भित्ति के पूरब में क्या है, खुला सागर है। तो जल का संबंध खुले सागर से बना रहता है। इसकी एक विशेषता ये होती है, एक फायदा ये होता है कि जो बड़े जलयान होते हैं वो खुले समुद्र से आसानी से इन गैप के माध्यम से लगून में आ जाते हैं, है ना। खुले, इन खुले हुए भागों के माध्यम से जलयान खुले समुद्र से लगून में आ जाते हैं और फिर आसानी से तट तक पहुंच जाते हैं। तो ये जो अवरोधक जो प्रवाल भित्तियां होती हैं ये एक तरह से मूंगा चट्टानों की दीवार होती हैं। ये मूंगा, मूंगे की दीवार होती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोई भी तूफान आएगा, सुनामी आएगी, उसको ये प्रवाल भित्ति रोकने का काम करती है। यानी जो बड़ी समुद्री लहरें हैं यहीं तक सीमित हो जाती हैं। बड़ी समुद्री लहरें मान लेते हैं इधर से आ रही है तो यहीं पे सीमित हो जाती है। बड़ी समुद्री लहर कभी भी इस छिछले लेगून में नहीं पहुंचती है, इसलिए यहाँ पर हमेशा शांति रहती है। घूमने फिरने लायक, जैसे आप कहीं भी खुले समुद्र में जाएंगे तो आपको उतना आनंद नहीं आएगा। जैसे मान लेते हैं भारत में चेन्नई का तट है, तमिलनाडु का तट। तमिलनाडु का तट बहुत ज़्यादा फ्रेंडली नहीं होता है क्योंकि वहाँ पर लहरें बहुत विकराल होती हैं। हर जगह समुद्र, जैसे गोवा में है तो गोवा में समुद्र और मुंबई में समुद्र शांत रहता है, लेकिन जो तमिलनाडु का तट है वहाँ पर बहुत विशाल लहरें तट की तरफ आएंगी, इतना शोर मचाती हैं कि अगर रात का समय होगा तो आप उन लहरों को देखकर डर जाएंगे, समुद्र में जाने की हिम्मत नहीं होगी, और अगर आप चले भी गए तो अपनी नाव में हिचकोले ही खाएंगे, है ना। लेकिन यहाँ पे क्या है, समुद्री जल बिल्कुल शांत, स्वच्छ, स्थिर रहता है, है ना। तो दुनिया की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति great barrier reef ऑस्ट्रेलिया में क्वींसलैंड राज्य के उत्तर पूर्वी तट के सहारे 2000 किलोमीटर की लंबाई में फैली हुई है और <laughs> ऑस्ट्रेलियाई अर्थव्यवस्था में इस प्रवाल भित्ति का विशेष महत्व है। ये एक तरह से मूंगे की दीवार के रूप में खड़ी है, है ना, जो कि समुद्री लहरों और तरंगों से या समुद्री तूफानों से ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट की सुरक्षा करने में सक्षम है। ये हो गया आपका अवरोधक प्रवाल भित्ति। वलयाकार प्रवाल भित्ति देख लेते हैं। जब प्रवाल भित्तियों का विकास आप मैप में देख रहे हैं, मतलब ये समुद्र में गहराई नहीं दिखाई गई है, समुद्र में ये गहराई नहीं है, ये क्या है, ये मैप है।
मतलब जैसे आप एटलस को देखते हैं, एटलस में गहराई नहीं दिखाई जाती, एटलस को आप ऐसे देखते हैं जैसे आप ऊपर से देख रहे हो, अंतरिक्ष से देख रहे हो, है ना। अगर हम ऐसे भारत बनाते हैं तो भारत को आप अंतरिक्ष से देख रहे होते हैं एटलस में, तो उस तरह से आपको देखना है कि आप ऊपर से देख रहे हो। तो बीच में द्वीप है, द्वीप के चारों तरफ प्रवाल भित्ति है। प्रवाल भित्ति का एक मुंह यहाँ पे खुला हुआ है, जिससे समुद्री जल बीच वाले भाग में आ गया है, समुद्री जल भर गया है, तो इसमें लेगून का निर्माण हो गया है। यानी एक भाग जरूर, कोई ना कोई भाग जरूर खुला रहता है, बीच में लेगून का निर्माण हो जाता है, है ना। यानी लेगून का संपर्क खुले सागर से बना रहता है, इससे होकर नावें अंदर आ सकती हैं या जलयान अंदर आ सकते हैं। तो इसको हम ऐसे समझेंगे कि जब प्रवाल भित्ति का विकास किसी द्वीप या जलमग्न पठार, आप कहेंगे जलमग्न पठार क्या होता है, इतने कठिन शब्द। जलमग्न पठार जो समुद्र में डूबे हुए ऊंचे स्थल होते हैं। भाई मान लेते हैं अगर द्वीप, द्वीप अगर समुद्र की सतह से ऊपर नहीं होता, डूबा हुआ होता, द्वीप वही हो सकता है जो समुद्र की सतह से ऊपर उठ गया है, तब वो द्वीप है। अगर वही द्वीप समुद्र की सतह के नीचे है, थोड़ी सी गहराई में है, तो उसे हम द्वीप नहीं कहते हैं, उसे हम जलमग्न पठार कहते हैं। यानी वही द्वीप सेम अगर समुद्र में डूबा हुआ है तो उसे द्वीप नहीं कहेंगे, वो स्थल खंड नहीं है, वो स्थल भाग नहीं, वो तो समुद्र में डूबा हुआ है, तो उसे हम जलमग्न पठार कहते हैं। तो जब प्रवाल भित्तियों का विकास किसी द्वीप के चारों तरफ, कि इसे द्वीप मान लेते हैं, है ना, जब प्रवाल भित्तियों का विकास किसी द्वीप के चारों तरफ या किसी जलमग्न पठार के ऊपर होता है, किसी द्वीप के चारों तरफ या किसी जलमग्न पठार के ऊपर होता है, तो घोड़े के नाल जैसी आकृति, है ना, बनती है। या फिर ऐसे कह सकते हैं कि जब किसी द्वीप या जलमग्न पठार के ऊपर प्रवाल भित्तियों का विकास घोड़े की नाल के आकार में होता है, घोड़े की नाल के आकार में प्रवाल भित्तियों का विकास होता है इसके चारों ओर, तो उसे हम वलयाकार प्रवाल भित्ति कहते हैं, इसे एटॉल कहते हैं। एटॉल का कोई ना कोई मुंह जरूर खुला रहेगा, ये पूरी तरह से बंद नहीं हो सकता, ये संभव नहीं है। तो एटॉल का कोई ना कोई मुख खुला जरूर रहता है, जिससे होकर समुद्री जल मध्य भाग में आ जाता है और बीच वाले भाग में लेगून का निर्माण हो जाता है, जिससे होकर जहाजें और नाव भी अंदर आ सकते हैं। तो जो यहाँ पे ये जो एटॉल है, जो वलयाकार प्रवाल भित्ति है, वो हमेशा कटती छटती रहती है, क्योंकि प्रकृति में कोई भी चीज़ सौ प्रतिशत स्थायी नहीं है, उसमें काट छांट होता रहता है। प्रकृति का काम है कि उसका हमेशा क्षय होता रहता है। तो चट्टानों का क्षय होने के बाद, काट छांट होने के बाद जो पदार्थ प्राप्त होता है उसी को हम अवसाद कहते हैं। तो ये जो लगून है ना, ये हमेशा अवसादों से भरती रहती है, चाहे वर्षा का पानी, चाहे हवा, कुछ भी उड़कर आ रहा है, या फिर वलयाकार प्रवाल भित्ति का ही अवसाद जमा हो रहा है अंदर, तो ये हमेशा अवसादों से धीरे धीरे भरती रहती है। लगून की गहराई हमेशा कम होती रहेगी। जब ये पूरी तरह से अवसाद से भर जाएगी तो इसे हम क्या कहेंगे? इसे हम प्रवाल द्वीप कहते हैं। जब ये पूरी तरह अवसाद से भर जाएगी तो इसे हम क्या कहेंगे? पूरा प्रवाल द्वीप कहेंगे। इसकी एक विशेषता है कि एटॉल के ऊपर ताड़ के वृक्ष पाए जाते हैं। ये जो एटॉल वाला एरिया है इसके ऊपर, यानी जब बीच में लैगून रहता है तब भी इस एटॉल के ऊपर ताड़ के वृक्ष उगे रहते हैं। ताड़ के वृक्षों के लिए ये काफी उपयोगी होता है, उपजाऊ होता है। यहाँ पर हमेशा ताड़ के वृक्ष उग जाते हैं। और जब ये बीच का लगून अवसाद से भर जाएगा तो प्रवाल द्वीप का निर्माण हो जाता है। उदाहरण के लिए लक्षद्वीप का निर्माण पूरा का पूरा मूंगा चट्टानों से ही हुआ है। जो हमारा जब ये भर जाएगा तो प्रवाल द्वीप का निर्माण हो जाएगा। उदाहरण के लिए लक्षद्वीप समूह, लक्षद्वीप समूह क्या है? पूरा का उसका निर्माण मूंगा चट्टानों से ही हुआ है। इसके अलावा लक्षद्वीप समूह में कई एटॉल भी पाए जाते हैं, यानी लक्षद्वीप समूह में कई द्वीप ऐसे हैं जो पूरा का पूरा द्वीप बन चुके हैं, यानी बीच का भाग अवसाद से भर गया है तो पूरा द्वीप हो गया है। तो कई प्रवाल द्वीप हैं लक्षद्वीप समूह में। इसके अलावा लक्षद्वीप समूह में कई एटॉल भी पाए जाते हैं, मतलब बीच में अभी भी वहां पे क्या है, लगून है, बीच में छिछला झील है। तो वहां पे कई एटॉल भी पाए जाते हैं लक्षद्वीप समूह में और बहुत से प्रवाल द्वीप भी पाए जाते हैं। पूरा का पूरा हमारा लक्षद्वीप समूह जो है किसका बना हुआ है? मूंगा चट्टानों से बना हुआ है। ये सवाल हमेशा पूछा जाता है कि निम्नलिखित द्वीप समूह में से कौन सा मूंगा चट्टानों से बना हुआ है? लक्षद्वीप समूह। इसके अलावा दक्षिण में मिनिकाय द्वीप समूह आप देख रहे हैं, लक्षद्वीप के दक्षिण में मिनिकाय द्वीप, मिनिकाय द्वीप भी एटॉल का बना हुआ है। यानी ये केरल के तट पर, केरल के तट के पश्चिम में जो आप छिटके हुए द्वीप देखते हैं उसकी एक श्रृंखला आपको दिखाई देती है। केरल के पश्चिमी तट, केरल तट के पश्चिम में, केरल तट के पश्चिम में अरब सागर में छोटे छोटे जो द्वीप दिखाई दे रहे हैं वो मूंगा चट्टानों से बने हैं। इसके अलावा लक्षद्वीप के दक्षिण में मिनिकाय है, मिनिकाय भी मूंगा चट्टानों से बना हुआ है। मिनिकाय के दक्षिण में क्या है? मिनिकाय के दक्षिण में मालदीव है। मालदीव एक दूसरा देश है, थोड़ा सा तमिलनाडु के दक्षिण में दिखाई देता है। इवन आप देखेंगे तो पूरी एक श्रृंखला है। ये अलग बात है कि राजनीतिक रूप से मालदीव एक अलग देश है, लेकिन प्राकृतिक रूप से लक्षद्वीप समूह से लेकर मालदीव तक ये प्राकृतिक रूप से एक ही इकाई है। और ये प्राकृतिक इकाई का निर्माण किससे हुआ है? मूंगा चट्टानों से हुआ है। चाहे लक्षद्वीप हो, चाहे मिनिकाय हो या फिर मालदीव हो, मालदीव का निर्माण भी मूंगा चट्टानों से ही हुआ है। देखेंगे तो मालदीव बिल्कुल लक्षद्वीप की तरह ही दिखाई देता है। ये अलग बात है कि अंडमान निकोबार का निर्माण मूंगा चट्टानों से नहीं हुआ है, लेकिन जब आपसे पूछा जाएगा कि भारत में सबसे ज्यादा प्रवाल भित्तियां कहाँ पाई जाती हैं, इस सवाल का जवाब लक्षद्वीप नहीं है। भारत में सबसे ज्यादा प्रवाल भित्तियां अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पाई जाती हैं, लेकिन अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जो प्रवाल भित्तियां पाई जाती हैं वो तटीय प्रवाल भित्तियां हैं, यानी अंडमान निकोबार द्वीप के तट के सहारे उनका विकास हुआ है।
अंडमान निकोबार द्वीप तो अराकान योमा पर्वत का दक्षिणी विस्तार है, लेकिन उस द्वीप के सहारे तटीय प्रवाल भित्तियों का विकास हो गया है। इसलिए अंडमान निकोबार द्वीप समूह मूंगा चट्टानों से निर्मित नहीं है, लेकिन भारत में सबसे ज्यादा प्रवाल भित्तियां कहाँ पाई जाती हैं? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पाई जाती हैं। ये दोनों ऐसे सेंटेंस हैं जिसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, सवाल गलत होने की संभावना बनी रहती है। तो आपने समझ लिया वलयाकार प्रवाल भित्ति यानी अटॉल। अब हम देखते हैं भारत में कहां कहां पे है प्रवाल भित्तियां। भारत में प्रवाल भित्तियां चार, ये विषाक्त होने लगते हैं और परिणाम स्वरूप इनका रंग जो है सफेद होने लगता है। क्योंकि ज़ूक्सैंथेली के चलते ही प्रवालों का रंग भी रंग बिरंगा होता है, तो जब ज़ूक्सैंथेली सफेद हो गया तो प्रवाल भी किस रंग के दिखाई देने लगते हैं? सफेद रंग के दिखाई देने लगते हैं। इस प्रक्रिया को हम विरंजन कहते हैं। विरंजन मतलब अपना रंग खो देना। विरंजन, प्रवाल विरंजन को हम इंग्लिश में कहते हैं coral bleaching. Coral bleaching. तो जब ये अपना रंग खो देते हैं तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? विरंजन अर्थात ब्लीचिंग कहते हैं। तो जब ज़ूक्सैंथेली जब सफेद कलर का हो जाता है तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में बाधा पहुंचने लगती है। पहले तो प्रकाश संश्लेषण की दर काफी तीव्र हो जाती है क्योंकि सागर जल गर्म हो गया है, परिणाम स्वरूप वो विषाक्त हो गया, सफेद रंग का हो गया, अर्थात उसका विरंजन हो गया। लेकिन जैसे ही प्रवाल सॉरी जैसे ही ज़ूक्सैंथेली सफेद हुआ तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पूरी तरह से बाधित हो जाती है क्योंकि उसमें क्लोरोफिल नहीं रह जाता। तो जब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया बाधित हो जाती है तो ज़ूक्सैंथेली शैवाल धीरे धीरे समाप्त होने लगता है। क्यों? क्योंकि वो अपने लिए भोजन का निर्माण नहीं कर पाएगा, प्रकाश संश्लेषण नहीं कर पा रहा है, अपने लिए भोजन का निर्माण नहीं कर पाएगा, ज़ूक्सैंथेली समाप्त होने लगते हैं, मरने लगते हैं। परिणाम स्वरूप अपने भोजन के लिए ये जो प्रवाल होते हैं ये अपने भोजन के लिए किस पर निर्भर हैं? ज़ूक्सैंथेली पर निर्भर हैं। तो परिणाम स्वरूप अपने भोजन के लिए इन्हीं शैवालों पर निर्भर करने वाले जो प्रवाल होते हैं वो भी भूखमरी के शिकार हो जाते हैं और उनकी मृत्यु हो जाती है। इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? प्रवाल विरंजन अथवा coral bleaching कहते हैं। इसे हम coral bleaching कहते हैं। तो जो प्रवाल होता है वो फिर से अपनी पूर्वावस्था को प्राप्त कर सकता है। जो विरंजित प्रवाल है, विरंजित प्रवाल मतलब जो अपना रंग खो चुका है, विरंजित प्रवाल फिर से पूर्वावस्था को प्राप्त कर सकता है, लेकिन तभी जब सागरी जल का तापमान समाप्त सॉरी सामान्य हो जाए। विरंजित प्रवाल फिर से अपनी पूर्वावस्था को प्राप्त कर सकता है, फिर से रंग बिरंगे हो सकते हैं, लेकिन तभी जब सागरी जल का तापमान सामान्य हो जाए और जो ज़ूक्सैंथेली है वो प्रकाश संश्लेषण क्रिया करने में सक्षम हो जाए या ज़ूक्सैंथेली वृद्धि करने में सक्षम हो जाए। जब तक ज़ूक्सैंथेली वृद्धि नहीं करेगा प्रवाल भित्तियां सामान्य अवस्था को प्राप्त नहीं हो पाएंगी।
तो इसके अलावा प्रवाल भित्तियों को सबसे ज्यादा खतरा अल नीनो नामक मौसमी परिस्थिति से है। अल नीनो नामक मौसमी परिस्थिति से इसके बाद सबसे ज्यादा खतरा है प्रवाल भित्तियों को। ये क्या होता है? अल नीनो पेरू तट पर, दक्षिण अमेरिका में पेरू तट पर प्रवाहित होने वाली एक गर्म समुद्री जलधारा है। पेरू तट पर प्रवाहित होने वाली एक गर्म समुद्री जलधारा है जो, और इसका आविर्भाव वहां दिसंबर महीने में होता है। अल नीनो नामक जो गर्म जलधारा है जिसका आविर्भाव दिसंबर महीने में होता है, ये हमेशा वहां नहीं प्रवाहित होती है। कुछ सालों के अंतराल के बाद ये गर्म जलधारा वहां प्रवाहित होने लगती है अचानक से, और जैसे ही अल नीनो गर्म जलधारा का आविर्भाव होता है, दुनिया भर में तापमान में वृद्धि अंकित की जाती है। इस धारा के चलते दुनिया भर में तापमान में वृद्धि अंकित की जाती है, मौसम में काफ़ी उलटफेर हो जाता है, जिसका प्रभाव इन प्रवाल भित्तियों पर भी पड़ता है। ये हो गया आपका प्रवाल भित्तियों से संबंधित संपूर्ण अध्ययन, जिसे बाहर से सवाल न प्रीलिम में आएगा न मेंस में आएगा। प्रवाल भित्तियों के बाद हम अन्य तरह के वनों का अध्ययन करेंगे, जैसे आर्द्र सॉरी अन्य तरह के बायोम का अध्ययन करेंगे, जैसे आर्द्र भूमि बायोम हो गया जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आर्द्र भूमि के अलावा उसी में हम मैंग्रोव वनों का अध्ययन करेंगे। मैंग्रोव वन का भी अपना बायोम होता है। इस तरह से बायोम चैप्टर खत्म करके फिर हम प्रवेश करेंगे बायोडाइवर्सिटी में। मिलते हैं अगले लेक्चर में। नमस्कार।